Hello friends, welcome back to my channel cooking kitab. मैं हूं सुष्मिता। आज मैं आप लोगों के लिए लाई हूं पुदीना और kheere ki chutney. kheera या kakdi आप कुछ भी कह सकते हो। हमें ये chutney बनाने के लिए चाहिए थोड़े से kakdi. मैंने आधी kakdi ले ली है, उसे थोड़ा सा फ्राई कर लिया है। अभी हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च। अभी हम इसमें ऐड कर देंगे सूखा खोपरे के चार पांच स्लाइसेस, अदरक, लहसुन, वन टेबलस्पून जितना ज़ीरा। ये देखिए थोड़ी सी इमली खट्टेपन के लिए। अभी डालकर अच्छे से मिला दीजिए। आपको ये ज़्यादा फ्राई करना नहीं है, सिर्फ थोड़ा सा ही दो या तीन मिनट के लिए इसे अच्छे से फ्राई करना है। उसके बाद में पुदीने का पत्ता अच्छे से धोकर इस तरह से डालकर ढक दीजिए। दो से तीन मिनट तक इस तरह से कर दीजिए। उसके बाद ढक्कन निकाल दीजिए। ये देखिए अभी ये बिल्कुल रेडी है। अभी इसे गैस पर से निकाल दीजिए और एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर दीजिए और इसे थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए। ठंडा होने के तुरंत बाद हम इसे हम इसे ट्रांसफ़र कर देंगे जार में, मिक्सर ग्राइंडर के जार में। अभी हम इसमें ज़्यादा कुछ नहीं, सिर्फ थोड़ा सा नमक डाल देंगे और ढक्कन लगा के अच्छे से बारीक से पीस लेंगे। ये देखिए इस तरह से पीस दीजिए। पानी डालने की कोई ज़रूरत नहीं है, ऑलरेडी kakdi में पानी होता है तो वो बराबर हो जाएगा। और एक पैन में आप चाहे तो उसी पैन में थोड़ा सा ऑयल डाल दीजिए और ऑयल को गर्म होने दीजिए। ये देखिए फ्रेंड्स, ऑयल के गर्म होने के बाद हम इसमें थोड़े से राई ज़ीरा डाल देंगे। जैसे ही थोड़ा सा राई ज़ीरा फ्राई होने जा हो जाते हैं, हम इसमें ऐड कर देंगे कर्री लीव्स। बस हम ज़्यादा कुछ इसमें नहीं डाल रहे हैं, बहुत ही इंस्टेंट से ये बना रहे हैं। और जो पीस कर रख लिया था chutney इसमें डाल देंगे। kakdi और पुदीने की chutney बहुत ही टेस्टी लगती है, गरम-गरम चावल में खाइए, बहुत ही अच्छा लगेगा आप लोगों को। आप चाहे तो ये चपाती को लगा कर के भी खा सकते हो।